नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे हिंदी सुलभ भारती कक्षा छठी, स्वास्थ्य संपदा इस पाठ के प्रश्नोत्तर। सबसे पहले हम देखते हैं शब्दार्थ। स्वास्थ्य यानी सेहत, तबीयत, हेल्थ, स्वयं, खुद, सेल्फ, कहावत यानी लोकोक्ति जिसे प्रोवर्ब भी कहा जाता है, तरकारी, सब्जी, वेजिटेबल, इजाजत, अनुमति, आज्ञा, मंजूरी, परमिशन, सर्वोत्तम, सर्वश्रेष्ठ, बेस्ट, चोकर, चापड़, गेहूं का आटा छानने के बाद बचा हुआ भाग, उसे हम चोकर कहते हैं। निर्दोष यानी दोष रहित, औषधि यानी दवा, मेडिसिन, फेफड़े यानी लंग्स, हवा, समीर, पवन, एयर, अमानत, धरोहर, उद्वेग, प्रबलता। प्रश्न पहला, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। इसमें पहला प्रश्न, जैतून के तेल की जगह मक्खन क्यों लिया जाना चाहिए? उत्तर है, जैतून के तेल की जगह मक्खन इसलिए लेना चाहिए क्योंकि जो विटामिन मक्खन में होते हैं वे जैतून के तेल में नहीं होते हैं। दूसरा प्रश्न, रक्षक का धर्म कौन सा है? उत्तर है, रक्षक का धर्म यही है कि शरीर को एक अमानत समझकर उसकी रक्षा करें। तीसरा प्रश्न, किन किन सब्जियों की गिनती अच्छी हरी सब्जियों में होती है? उत्तर है, लौकी, फूलगोभी, पत्ता गोभी, बिना बीज के सेम, बैंगन, इन सब की गिनती अच्छी हरी सब्जियों में होती है। चौथा प्रश्न, फेफड़ों के लिए क्या अति आवश्यक है? उत्तर है, चौबीसों घंटे शुद्ध हवा श्वास के लिए फेफड़ों में जाए, यह फेफड़ों के लिए अति आवश्यक होता है। प्रश्न दूसरा, निम्नलिखित शब्दों में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पर्याय है सोना, गर्म, रोटी, विटामिन, प्राणायाम, शुद्ध हवा। इसमें पहला है चौबीसों घंटे रिक्त स्थान श्वास के लिए फेफड़ों में जाए, यह अति आवश्यक है, तो यहां पर शुद्ध हवा होना चाहिए। दूसरा है रिक्त स्थान खुली हवा में करना चाहिए। उत्तर है प्राणायाम खुली हवा में करना चाहिए। जैतून के तेल की तुलना में मक्खन में अधिक रिक्त स्थान होते हैं। उत्तर है विटामिन। चौथा है सुबह का फल हमारे लिए रिक्त स्थान है। उत्तर है सोना।
पांचवा है, आलू वगैरह लगभग रिक्त स्थान का स्थान लेते हैं। उत्तर है रोटी। छठवा, हमें सुबह उठकर रिक्त स्थान पानी पीना चाहिए। उत्तर है गर्म पानी पीना चाहिए। प्रश्न तीसरा, समानार्थी शब्द। यहाँ पर कुछ समानार्थी शब्द दिए हुए हैं। पत्र अर्थात खत, दोष यानी गलती, मधु यानी शहद, हनी जिसे कहते हैं हम, स्वास्थ्य यानी तबीयत, जवाब यानी उत्तर, औषधि दवाई, साथी मित्र, हवा पवन। विलोम शब्द अर्थात विरुद्धार्थी शब्द, उचित अनुचित, बढ़ाना घटाना, ठंडा गम या उष्ण, सर्दी गर्मी, मीठा खट्टा, कम ज्यादा, बंद खुला, बुराई भलाई। प्रश्न पांचवा है, खादी का कपड़ा कैसे बनाया जाता है? इसकी जानकारी प्राप्त करके लिखिए। उत्तर है, सबसे पहले खेतों से अव्वल दर्जे की रुई ली जाती है। रुई को अच्छी तरह से स्वच्छ किया जाता है। इसके बाद सबसे अच्छी रुई निकाली जाती है। उसे चरखे में काट कर उसका रूपांतरण धागे में किया जाता है। इसके बाद उसे गोलाकार रील में बांध दिया जाता है। उसके बाद हाथ से ही बुनकर खादी का कपड़ा तैयार किया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर खादी का कपड़ा कैसे बनाया जाता है उसकी पूरी प्रक्रिया बताई गई है। प्रश्न छठा, पढ़ाई का नियोजन करते हुए अपनी दिनचर्या लिखिए। अब देखिए यहाँ पर एक दिनचर्या दी हुई है, रूटीन आपका। सुबह छह बजे उठना, प्रातः विधि, व्यायाम करना, नहाना, उसके बाद आठ बजे नाश्ता करना, साढ़े आठ से साढ़े नौ के बीच गृह कार्य एवं हिंदी की पढ़ाई करना, दस बजे तक स्कूल जाना, दस से दोपहर तीन बजकर तीस तक पाठशाला का समय है, चार बजे इतिहास भूगोल की पढ़ाई करना, पांच से छह बजे तक मैदान में खेलना, साढ़े छह से लेकर साढ़े आठ तक गणित विज्ञान के विषय पढ़ना, साढ़े आठ बजे भोजन करना, नौ से दस तक मनोरंजन आदि टीवी पर प्रोग्राम कार्यक्रम देखना, दस बजे सो जाना। तो इस प्रकार से एक दिनचर्या यहाँ पर उदाहरण के तौर पर बताई हुई है। इसमें बदलाव हो सकते हैं। आपकी पाठशाला का समय अगर अलग है तो उसके अनुसार इसमें बदलाव किए जा सकते हैं।
तो देखिए कि यहाँ पर भी एक दिनचर्या दिखाई गई है। भोजन करना वगैरह या परिवार के साथ समय बिताना, इस प्रकार से यहाँ पर चित्र में दिखाई दे रहा है। प्रश्न सातवां, निम्न विशेषण शब्दों के अपने वाक्यों में प्रयोग करके उनके प्रकार लिखिए। देखिए पाँच, यह संख्यावाचक विशेषण है। इससे एक वाक्य दिया हुआ है, खेत में पाँच पेड़ हैं। दूसरा है यही सार्वनामिक विशेषण वाक्य है, यही मेरा घर है। यही, देखिए यही पर यहाँ पे ट्रेस दिया जा रहा है, यहाँ पर दबाव दिया जा रहा है, तो यही मेरा घर है। कुछ संख्यावाचक विशेषण है, लेकिन कुछ अर्थात हमें निश्चित संख्या मालूम नहीं है, इसलिए इसे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहा जाता है। वाक्य है, मेरा कुछ सामान तुम्हारे पास पड़ा है। चौथा है मीठी गुणवाचक विशेषण, तो इसमें एक गुण दिखाई दे रहा है। वाक्य है, कोयल की बोली मीठी है। तो इस प्रकार से स्वास्थ्य संपदा इस पाठ के प्रश्नोत्तर हमने देखे और स्वास्थ्य संबंधी जानकारी हासिल की। धन्यवाद।